दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके ही चैनल Usha Ki Kiran में। दोस्तों आज का हमारा वीडियो है हमारे किसान भाइयों के लिए समर्पित, क्योंकि हम आज बात करेंगे MAHINDRA ARJUN NOVO 605 DI tractor के बारे में। दोस्तों इसलिए हमने इस ट्रैक्टर को पूरा का पूरा साफ कर लिया है, चमका लिया है, ताकि हम अच्छे से अच्छा आपको चमकता दमकता इस ट्रैक्टर की पूरी की पूरी डिटेल में बातें बता सकें। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक एंड शेयर अवश्य करिएगा और Usha Ki Kiran चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों MAHINDRA ARJUN NOVO 605 DI tractor जो है सत्तावन हॉर्स पावर के अंदर आने वाला एक ट्रैक्टर है, जिसके अंदर आपको डीजी सेंस टेक्नोलॉजी मिलती है। डीजी सेंस टेक्नोलॉजी एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके माध्यम से आप अपने मोबाइल के ऊपर अपने इस ट्रैक्टर को ट्रेस कर सकते हैं, इसकी हर गतिविधि पर आप निगाह रख सकते हैं। दोनों ही साइड में दोस्तों आपको MAHINDRA ARJUN NOVO की बैजिंग ग्राफिक्स के साथ में दिखाई देती है और काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी सॉफ्ट आपको इसका बोनट ऊपर करने का सिस्टम यहाँ पर मिल जाता है। बस आपको हाथ का हल्का सा इशारा करना है और आपका बोनट ऊपर हो जाता है। दोस्तों इस ट्रैक्टर की हम आवाज़ भी आपको सुनाएंगे आगे, इसके हम बड़े सारे फिल्टर के बारे में आपको बताना चाहते हैं। इस ट्रैक्टर के अंदर आपको मिलेगा ड्राई टाइप फिल्टर, यानी कि सूखा फिल्टर, जो कि आपके इस इंजन को सांसों साँसें देने का काम करता है। ट्रैक्टर की आवाज़ आप सुन सकते हैं, काफ़ी स्मूथ और काफ़ी सॉफ्ट आवाज़ आपको यहाँ पर सुनाई दे रही होगी। दोस्तों इस ट्रैक्टर के अंदर आपको 3531 सीसी वाला four cylinder water cooled engine मिलेगा, जिसके अंदर आपको फोर्स्ड कूलिंग सिस्टम मिलता है, यानी कि इस ट्रैक्टर के अंदर जो कूलिंग सिस्टम है वो काफ़ी फोर्स तरीके से किया जाता है, जिससे कि आपका ट्रैक्टर गर्म नहीं हो पाता है। साथ ही आपको काफ़ी बेहतरीन टॉर्क मिलता है 236 न्यूटन मीटर का, और इस ट्रैक्टर की जो लिफ्ट कैपेसिटी मिलेगी वो हमें मिलेगी बाईस सौ केजी के आसपास। दोस्तों इस ट्रैक्टर का जो सर्विस इंटरवल है, यानी कि आपको जो सर्विस करवाने का जो समय है वो भी काफ़ी लंबा है, लगभग 400 घंटे के बाद में आपको इसकी सर्विस करवानी पड़ेगी। काफ़ी शानदार और काफ़ी बड़े हेडलैम्प्स मिलते हैं इसके बोनेट के ऊपर, जो कि नाइट के समय में, रात के समय में आपको दूर दूर तक अपने खेतों में आपका रास्ता दिखाते हैं। इंडिकेटर वगैरह आपको इसके बोनट पर मिलते हैं, काफ़ी खूबसूरत, आगे और पीछे। पीछे की साइड में एक पावरफुल लाइट भी मिलेगी जो कि आपको पीछे का रास्ता देखने के काम में आती है। तो दोस्तों ये तो हो गया इसका लाइटिंग सिस्टम। अब इन लाइट्स को जो पावर देने का काम करती है वो है इसकी बैटरी, जिसको महिंद्रा 605 DI tractor के अंदर काफ़ी बेहतरीन प्लास्टिक के एक बॉक्स के साथ में लगाया गया है और साथ ही वहाँ पर आपको मिलता है एक्साइट एक्सप्रेस नाम की बैटरी, जो कि काफ़ी बेहतरीन कंपनी की बैटरी है। अट्ठासी ए एच वाली आपको यहाँ पर बैटरी मिल जाती है। तो दोस्तों ये तो हो गया इस ट्रैक्टर का लाइटनिंग सिस्टम। अब हम बात करते हैं ट्रैक्टर के अदर फीचर्स की। आपको इसका आगे का जो एक्सल मिलता है वो एडजस्टेबल मिलता है, यानी कि आप इसको टू वे डायरेक्शन में एडजस्ट कर सकते हैं। चार स्लॉट मिलते हैं, आप अपनी इच्छा अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। पावर स्टीयरिंग अगर पंप की बात करें तो डबल एक्टिंग आपको यहाँ पर इसके पावर स्टीयरिंग के जो है डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग मिलता है इसके अंदर, जिससे कि आपकी जो ट्रैक्टर को मोड़ने की जो क्षमता है दोनों ही साइड में बराबर पावर लोड के साथ में इसको आप इजीली मोड़ सकते हैं। तो काफ़ी बेहतरीन ये सिस्टम है जो कि डबल एक्टिंग यहाँ पर आपको पंप मिल जाता है।
दोस्तों इस ट्रैक्टर का अगर हम लंबाई की बात करें तो 3660 mm के आसपास की लंबाई है और यहाँ पर आपको इसके जो आगे के टायर मिलते हैं वो मिलते हैं सात पचास सोलह के आठ प्लाई रेटिंग वाले आपको यहाँ पर टायर आगे के मिल जाते हैं। इस ट्रैक्टर के अंदर आपको व्हील बेस मिलेगा किसान भाइयों 2145 mm का और पीछे के टायर मिलते हैं सोलह नौ अट्ठाईस के, बारह प्लाई रेटिंग वाले आपको टायर पीछे मिलेंगे, जिसकी ग्रिपिंग काफ़ी अच्छी होती है, जो कि कीचड़ में, खच्चड़ में, ऊबड़ खाबड़ रास्तों में भी आसानी से निकल जाते हैं। दोस्तों इस ट्रैक्टर के ऊपर आपको 2000 घंटे या 2 साल की वारंटी मिलती है महिंद्रा कंपनी की तरफ से। और इसकी अगर हम पीछे की बात करें तो आपको यहाँ पर कई प्रकार के हिंजिंग पॉइंट्स मिलते हैं जिनके अंदर आप अपने काफ़ी सारे अटैचमेंट को लगा सकते हैं। पीछे की साइड में आपको इसका जो लिफ्टिंग कैपेसिटी वो मिलती है 2200 केजी के आसपास की हाइड्रोलिक लिफ्ट कैपेसिटी, जिसको कि आप कहीं पर भी अपनी इच्छा अनुसार जहाँ पर आप रोकना चाहते हैं वहाँ पर आप इसको रोक सकते हैं। दोस्तों इस ट्रैक्टर के अंदर आपको क्लच मिलता है, dual clutch, duty diaphragm type आपको क्लच मिलेगा, जो कि काफ़ी बेहतरीन और पावरफुल क्लच होता है। और ब्रेक्स मिलते हैं यहाँ पर आपको mechanical oil immerse braking system. इसके जो रिवर्स पीटीओ आरपीएम है, मतलब कि इसके पीटीओ के जो आरपीएम है वो मिलते हैं 540 और एचपी की बात करें तो 50 एचपी की आपको पावर मिलती है पीटीओ से। दोस्तों काफ़ी बेहतरीन यहाँ पर आपको सारे के सारे अटैचमेंट मिल जाते हैं। इस ट्रैक्टर की आगे दौड़ने की जो मैक्सिमम स्पीड है वो है 33.23 किलोमीटर पर आवर की और रिवर्स इसकी स्पीड है 17.72 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये पीछे की साइड में दौड़ सकता है। दोस्तों इस ट्रैक्टर के साथ में आप काफ़ी सारे अटैचमेंट लगा सकते हैं, काफ़ी सारे काम कर सकते हैं। आपको पलटी पुलाव वगैरह के सारे के सारे आपको यहाँ पर एडजस्ट वगैरह मिल एडजस्टमेंट जो है वो मिल जाते हैं। दोस्तों इस ट्रैक्टर के अंदर आपको 15 ब्रेक आगे और आ, मतलब 15 गियर आगे और 3 रिवर्स, यानी कि आपको टोटल 18 गियर मिल जाते हैं इसके अंदर। लो और हाई दोनों ही रूप से आप इनका यूज कर सकते हैं। साथ ही आपको मिलता है काफ़ी बेहतरीन यहाँ पर बोनेट के ऊपर सिल्वर फिनिश, जिससे कि आपका ट्रैक्टर का जो लुक है वो काफ़ी बेहतरीन और खूबसूरत हो जाता है। दोस्तों इस ट्रैक्टर के साथ में हमें इनलाइन का पंप मिलता है, यानी कि बॉस कंपनी का इनलाइन पंप मिलता है, जो कि इस ट्रैक्टर को ट्रैक्टर के इंजन को जो है पूरा का पूरा फ्यूल सप्लाई करने का काम करता है। तो इस तरह का इसका फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम है। साथ ही यहाँ पर आपको एक और लोहे का यानी कि स्टील मटेरियल से बना हुआ एक टूल बॉक्स और मिल जाता है। तो दोस्तों काफ़ी बेहतरीन ट्रैक्टर है। अगर आप चाहते हैं दोस्तों और किसी ट्रैक्टर के बारे में भी जानकारी लेना, जैसे कि सोनालिका है, कुबोटा है, जॉन डियर है वगैरह वगैरह, उनके वीडियो मैंने यहाँ पे बनाए हुए हैं ऑलरेडी मेरे चैनल के ऊपर। अगर आप देखना चाहते हैं तो उनकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसे भी ज़रूर चेक कर लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको डुअल क्लच मिलता है, काफ़ी बेहतरीन क्लच है, काफ़ी सॉफ्ट है, ड्यूटी डायफ्राम टाइप आपको यहाँ पर क्लच मिल जाता है और पैरों के लिए यहाँ पर आपको काफ़ी सारी जगह मिलती है। साथ ही आपको इसकी जो सीट मिलती है वो काफ़ी कंफर्टेबल है, जिसको कि किसान भाई आगे पीछे एडजस्ट कर सकते हैं अपने मोटापे के अनुसार। साथ ही ऊपर नीचे इसका जो सस्पेंशन है वो भी काफ़ी बेहतरीन है और ऊपर चढ़ने के लिए आपको यहाँ पर एक हैंडल भी मिल जाता है, जिससे पकड़ करके आप आसानी से ऊपर चढ़ सकते हैं। छियासठ लीटर का आपको यहाँ पर डीजल टैंक मिलेगा, जिसको कि आप लॉक भी कर सकते हैं ताकि आपके डीजल वगैरह की कोई चोरी ना कर सके। तो काफ़ी बेहतरीन ट्रैक्टर है। इसकी अगर हम ऊंचाई की बात करें तो 2130 mm के आसपास इसकी हमें ऊंचाई मिलती है। साइड शिफ्ट आपको यहाँ पर इसके गियर्स लीवर मिल जाते हैं।
और जिसके अंदर आप जानते ही हैं किस किस तरह के गियर को आपको किस तरह से इस्तेमाल करना है। ये कोई नई चीज़ तो है नहीं किसान भाइयों आपके लिए बताने के लिए। तो मैंने मोटा मोटा इस ट्रैक्टर की सारी की सारी स्पेसिफिकेशन और डिटेल्स आपके लिए बता दी है। इस ट्रैक्टर की अगर हम प्राइसिंग की बात करें तो लगभग सात लाख छब्बीस हज़ार रुपये के आसपास इसके एक्स शोरूम प्राइस होने चाहिए। दोस्तों इसके एम I D यानी कि इंफॉर्मेशन डिस्प्ले के ऊपर आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन शो होती है, जैसे कि इसकी सर्विस कब करवानी है, आपका कितना फ्यूल बर्न हो रहा है, टाइमर वगैरह है और न्यूट्रल गियर है या कौन सा गियर है, फ्यूल गेज है, इंजन टेम्परेचर, सारी की सारी चीज़ें आपको यहाँ पर शो होती हैं। साथ ही आपको मिलता है यहाँ पर पावर स्टीयरिंग, काफ़ी बेहतरीन और सॉफ्ट पावर स्टीयरिंग इसके अंदर आपको मिल जाता है और हाथ वाला रेस भी मिलता है। एक कांच मिलता है जिसके अंदर आप पीछे की साइड में आने वाले ट्रैफिक को देख सकते हैं या आप अपने चेहरे को भी देख सकते हैं। तो दोस्तों MAHINDRA Arjun Novo 650 Di जो कि सत्तावन हॉर्स पावर के अंदर आने वाले ट्रैक्टर हैं, जिसके अंदर आपको यहाँ पर रेस पैर वाला भी मिलता है, हाथ वाला भी मिलता है और इसके अंदर आपको ब्रेक्स मिलते हैं, मल्टी डिस्क ब्रेक जो कि ऑयल में भीगे हुए यहाँ पर मिल जाते हैं। मोबाइल वगैरह चार्ज करने की फैसिलिटी आपको मिली जाती है। किसान भाई अगर वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक एंड शेयर करिएगा और इंदौर के आसपास से मुझे देख रहे हैं तो श्री हरि कृष्णा मोटर्स पे आप संपर्क कर सकते हैं और पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो जय जवान जय किसान, आज के लिए इतना। जय जय, बाय बाय।